तो हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप? आशा करता हूँ अच्छे होंगे। दोस्तों, ये वीडियो Advocate Act का सेकंड पार्ट है। अगर आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा तो पहले आप उसको देख लीजिए, इससे आपको ज़्यादा समझ में आएगा। ये उसका सेकंड पार्ट है, आपके एग्ज़ाम के लिए और आपके नॉलेज के लिए बहुत ज़रूरी है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सेक्शन एट के क्लॉज फर्स्ट में राज्य barcouncil के सदस्यों का कार्यकाल के बारे में बताया गया है। राज्य barcouncil के एक निर्वाचित सदस्य के पद का कार्यकाल परिणाम के प्रकाशन की तिथि से पाँच वर्ष होगा। राज्य barcouncil के सदस्यों का कार्यकाल ये सेक्शन एट में दे रखा है। ये सेक्शन नाइन में क्या दे रखा है? समितियों के बारे में। एक barcouncil एक या अधिक अनुशासनात्मक समितियों का गठन करेगी, जिसमें से प्रत्येक में तीन व्यक्ति शामिल होंगे। समितियों के बारे में सेक्शन नाइन में। सेक्शन टेन में क्या कह रहा है? अनुशासनात्मक समितियों के अलावा अन्य समितियों का गठन। सेक्शन इलेवन में क्या है? barcouncil के कर्मचारी। सेक्शन ग्यारह है तो उसमें barcouncil कर्मचारियों के बारे में बताया गया है। जैसे कि आप barcouncil में कई तरह तरह के कर्मचारी होते हैं, वो उनके विषय में सेक्शन ग्यारह में बताया गया है कि barcouncil कौन-कौन से कर्मचारी रहेंगे। सेक्शन बारह में क्या है? लेखा एवं लेखा परीक्षा। लेखा एवं लेखा परीक्षा के विषय में सेक्शन बारह में बताया गया है। अब आगे बढ़ सेक्शन तेरह में बताया गया है barcouncil और उनकी समितियों में रिक्तियां होने से की गई कार्यवाही अमान्य नहीं होगी। सेक्शन तेरह में है कि barcouncil और उनकी समितियों में रिक्त होने से की गई कार्यवाही अमान्य नहीं होगी, मान्य होगी। सेक्शन चौदह में बताया गया है barcouncil के चुनाव पर कुछ आधारों पर सवाल नहीं उठाया जाएगा। जो barcouncil का चुनाव कराया जाता है तो उसमें कुछ आधारों पर सवाल नहीं उठाया जा सकता। barcouncil किसी सदस्य के चुनाव पर केवल इस आधार पर सवाल नहीं उठाया जाएगा कि वोट देने की धमकी देने के हकदार किसी व्यक्ति को उसकी उचित सूचना नहीं दी गई। ठीक है दोस्तों, ये सेक्शन चौदह में दे रखा है। सेक्शन पंद्रह में क्या दे रखा है? नियम बनाने की शक्ति। जो barcouncil है उसकी नियम बनाने की शक्ति सेक्शन पंद्रह में दे रखा है। कौन-कौन सी शक्तियां हैं, आइए इनके बारे में जानते हैं। barcouncil इस अध्याय के उद्देश्य को पूरा करने के लिए नियम बना सकती है। बी में है विशेष रूप से और पूर्वगामी शक्ति की व्यापकता पर प्रतिकूल प्रभाव डाले बिना ऐसे नियम प्रदान कर सकते हैं। सी नंबर है barcouncil के आकस्मिक रिक्तियों को भरना। डी नंबर है barcouncil अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की शक्तियां और कर्तव्य। जो डी नंबर है उसमें barcouncil के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष जो होते हैं उनकी शक्ति और कर्तव्य के बारे में बताया गया है।
ई नंबर है barcouncil की बैठकें बुलाना और आयोजन करना, barcouncil की किसी समिति का गठन और कार्य और ऐसी किसी समिति के सदस्यों का कार्यकाल, ये बताया गया है एफ में। जी में क्या बताया गया है, barcouncil के सचिव, लेखाकार और अन्य कर्मचारियों की योग्यताएं और सेवा की शर्तें, ये जी में बताया गया है। एच में क्या बताया गया है, barcouncil द्वारा लेखा पुस्तकों और अन्य पुस्तकों का रखरखाव। आई में क्या बताया गया है, barcouncil के फंड का प्रबंधन और निवेश। जे में क्या बताया गया है, राज्य barcouncil द्वारा इस आधार के तहत बनाए गए कोई भी नियम तब तक प्रभावी नहीं होंगे जब तक कि उन्हें barcouncilofindia द्वारा अनुमोदित नहीं किया गया हो। मतलब जो barcouncil के तहत जो नियम बना दिए गए वो भी barcouncilofindia उसको चेक करेगी, तब जब उसका स्टाम्प लगा देगी तो वो barcouncil उसमें लागू कर सकता है। ठीक है, तो दोस्तों यह सेक्शन 15 में दे रखा है नियम बनाने की शक्ति barcouncil की। ठीक है, आगे बढ़ते सेक्शन 16 में दे रखा है वरिष्ठ एवं अन्य अधिवक्ता। जैसे कि अधिवक्ता दो प्रकार के होते हैं, आपको ये जानना बहुत ज़रूरी है। एक वरिष्ठ अधिवक्ता, एक अन्य अधिवक्ता, दो प्रकार के अधिवक्ता होते हैं। यही सेक्शन 16 में दे रखा है कि अधिवक्ताओं के दो वर्ग होंगे, अर्थात वरिष्ठ अधिवक्ता और अन्य अधिवक्ता। एक वकील को उसकी सहमति से वरिष्ठ वकील के रूप में नामित किया जा सकता है यदि सुप्रीम कोर्ट या उच्च न्यायालय की राय है कि उसकी क्षमता बार में खड़े होने या कानून में विशेष ज्ञान या अनुभव के आधार पर वह योग्य है। मतलब जो वरिष्ठ अधिवक्ता बनाया जाता है वो ऐसा नहीं कि उम्र दराज है, उसको ज्ञान भी होना चाहिए, उसको अनुभव भी होना चाहिए, तब वो वरिष्ठ अधिवक्ता बनाया जाता है या सुप्रीम कोर्ट या उच्च न्यायालय की राय से बनाया जाता है। ठीक है, ये 16 में दे रखा है वरिष्ठ एवं अन्य अधिवक्ता के बारे में। 17 में क्या दे रखा है, राज्य barcouncil अधिवक्ताओं की सूची बनाए रखेगी। जो राज्य barcouncil होती है वो अधिवक्ताओं की सूची बनाएगी और उसको अपने पास रखेगी। सेक्शन 18 है एक राज्य सूची से दूसरे राज्य में नाम स्थानांतरण। मतलब जैसे कि आप किसी राज्य में सूची में अधिवक्ता हैं, अगर आप दूसरे राज्य में ट्रांसफ़र कराना चाहते हैं कि नहीं अब मैं दूसरे राज्य में करूँगा प्रैक्टिस या कुछ भी या मुकदमा लड़ूँगा, तो कोई भी व्यक्ति जिसका नाम किसी राज्य barcouncil के रोल में वकील के रूप में दर्ज है, वह उस राज्य के रोल से अपना नाम स्थानांतरण करने के लिए barcouncilofindia को निर्धारित प्रपत्र के आवेदन कर सकता है। वो नाम का स्थानांतरण कौन करेगा, barcouncilofindia।
राज्य नहीं करेगा। ये सेक्शन 18 में दे रखा है। सेक्शन 19 में क्या दे रखा है? राज्य barcouncil अधिवक्ताओं के रोल की प्रतियां barcouncil of India को भेजेगी। मतलब कि कितने राज्य barcouncil के अधिवक्ता हैं, कौन-कौन हैं, ये राज्य का कार्य है कि वो barcouncil of India को भेजेगी वो लिस्ट। ये सेक्शन 19 में दे रखा है। सेक्शन 20 में क्या दे रखा है? सर्वोच्च न्यायालय कुछ अधिवक्ताओं के नामांकन के लिए विशेष प्रावधान। जो सर्वोच्च न्यायालय कुछ अधिवक्ता हैं उनके नामांकन के लिए विशेष प्रावधान बनाया गया है, जो सेक्शन 20 में दे रखा है। सेक्शन 21 में क्या दे रखा है? वरिष्ठता के संबंध में विवाद, कि कौन वरिष्ठ अधिवक्ता है, कौन अन्य अधिवक्ता है, इसके विषय में सेक्शन 21 में दे रखा है। जहां दो या दो से अधिक व्यक्तियों की वरिष्ठता की तारीख एक ही है, वहां उम्र में वरिष्ठ व्यक्ति को दूसरे से वरिष्ठ माना जाएगा। जैसे कि किसी को ज्वाइन करने की दो व्यक्ति हैं, फिर ज्वाइन करने की तारीख सेम है, तो कैसे डिसाइड किया जाए कि कौन वरिष्ठ है? तो उनकी एज के अनुसार, उनके अनुभव के अनुसार उनको वरिष्ठ अधिवक्ता बनाया जाएगा जो ज़्यादा बड़े होंगे। ये सेक्शन 21 में दे रखा है। सेक्शन 22 में नामांकन का प्रमाण पत्र, जो आपका नामांकन होगा सेक्शन 22 के तहत आपको प्रमाण पत्र मिलेगा कि हाँ भाई आप वकील बन चुके हैं, उसके लिए आपको एक प्रमाण पत्र मिलेगा नामांकन का। सेक्शन 23 में पूर्व श्रोता का अधिकार, भारत के अटॉर्नी जनरल को अन्य सभी अधिवक्ताओं से पहले सुनवाई का अधिकार होगा। जो भारत के अटॉर्नी जनरल हैं या वरिष्ठ अधिवक्ता हैं, उनको अधिवक्ता से पहले सुनवाई का अधिकार है। ये सेक्शन 23 में दे रखा है। सेक्शन 24 में क्या दे रखा है? ऐसे व्यक्ति जिन्हें राज्य सूची में अधिवक्ता के रूप में भर्ती किया जा सकता है। मीन्स सेक्शन 24 में अधिवक्ता के रूप में आपकी क्या-क्या योग्यता होनी चाहिए वो बताया गया है सेक्शन 24 में। इस अधिनियम के प्रावधानों और इसके तहत बनाए गए नियमों के अधीन एक व्यक्ति राज्य सूची में एक वकील के रूप में भर्ती होने के लिए योग्य होगा यदि निम्नलिखित शर्तों को पूरा करता है। अर्थात कौन-कौन सी वो शर्तें हैं? वह भारत का नागरिक है, बी है उसने 21 वर्ष की आयु पूरी कर ली हो, सी उन्होंने कानून में डिग्री प्राप्त की है, कि मतलब आपको एलएलबी होना चाहिए, कानून की डिग्री जो एलएलबी होती है वो आपने प्राप्त कर ली है। ये क्या है? वह ऐसी अन्य शर्तों को पूरा करता है जो इस अध्याय के तहत राज्य barcouncil द्वारा बनाए गए नियमों में निर्दिष्ट की जा सकती हैं। मतलब जो उनके नियम भी हैं उनको भी पूरा करता हो। कि हमारे अधिवक्ता बनने के लिए आपकी योग्यता होना चाहिए, जो सेक्शन 24 में दे रखा है।
सेक्शन 25 में क्या दे रखा है? प्राधिकारी जिसके पास नामांकन के लिए आवेदन किया जा सकता है, जो प्राधिकारी होता है जिसके लिए, जिसके पास नामांकन के लिए आवेदन किया जा सकता है, यह सेक्शन 25 में दे रखा है। सेक्शन 26 में क्या दे रखा है? अधिवक्ता के रूप में प्रवेश हेतु आवेदनों का निस्तारण, मीन्स एक राज्य barcouncil एक वकील के रूप में प्रवेश के लिए प्रत्येक आवेदन को अपनी नामांकन सीमित को संदर्भित करेगी। ठीक है, ये सेक्शन 26 में दे रखा है। सेक्शन 27 में क्या दे रखा है? एक बार अस्वीकार किए गए आवेदन पर कुछ परिस्थितियों को छोड़कर किसी अन्य barcouncil द्वारा विचार नहीं किया जाएगा। किसी barcouncil में किसी ने आवेदन किया, उसने इसको अस्वीकार कर दिया, तो किसी दूसरे राज्य में जाकर वो आवेदन नहीं कर सकता, वो भी उसको अस्वीकार कर देंगे, बट कुछ परिस्थितियों को छोड़कर। ठीक है दोस्तों, ये सेक्शन 27 में दे रखा है। सेक्शन 28 में दे रखा है नियम बनाने की शक्ति। एक राज्य barcouncil इस अध्याय के उद्देश्यों को पूरा करने के लिए नियम बना सकती है, ये सेक्शन 28 में दे रखा है। सेक्शन 29 में क्या दे रखा है? अधिवक्ता कानून का अभ्यास करने के हकदार व्यक्तियों का एकमात्र मान्यता प्राप्त वर्ग है। मीन्स जो कानून का अभ्यास केवल अधिवक्ता ही कर सकता है, इसे यह मान्यता प्राप्त है केवल अधिवक्ता वर्ग को। ये सेक्शन 29 में दे रखा है। सेक्शन 30 में क्या दे रखा है? अधिवक्ताओं को प्रैक्टिस करने का अधिकार, कहाँ कहाँ पर अधिवक्ता प्रैक्टिस कर सकता है। इस अधिनियम के प्रावधानों के अधीन प्रत्येक वकील जिसका नाम राज्य रोल में दर्ज किया गया है उन सभी क्षेत्रों में प्रैक्टिस करने के अधिकार के रूप में हकदार होगा जिन पर यह अधिनियम लागू होता है, उच्चतम न्यायालय सहित सभी न्यायालयों में। अधिवक्ताओं को प्रैक्टिस करने का अधिकार सेक्शन 30 में दे रखा है, कहाँ कहाँ पर कर सकता है। सेक्शन 31 में क्या दे रखा है? वकीलों के लिए विशेष प्रावधान, मीन्स जो वकील हैं उनके लिए विशेष प्रावधान का मामला सेक्शन 31 में दे रखा है। तो दोस्तों कैसा लगा वीडियो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। इसका अभी हमारे सेक्शन पूरे नहीं हुए हैं, इसका थर्ड पार्ट आएगा, उसमें हम पूरा कंप्लीट करा देंगे क्योंकि वीडियो लॉन्ग हो चुका है इसलिए। दोस्तों अगर आपने इसको फर्स्ट पार्ट नहीं देखा तो यहाँ पर प्लेलिस्ट आएगी, उसमें आप जाकर देख सकते हैं और अच्छे से पढ़ सकते हैं और समझ सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिएगा और चैनल को ज़रूर ही सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आपके सब्सक्राइबर से हमें मोटिवेशन मिलता है और वीडियो बनाने में। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय Bharat. Time is money, don't waste your time.